हेलो दोस्तो मेरे योटूब चैनल SMK गार्डन में आप सब का स्वागत है तो दोस्तो मेरा जो ये रेन लिली का पोदे का गमला है ये इतना भर चुका है कि इसमें पानी डालने की भी जगे नहीं बची है तो आज मैं इसको दूसरे गमले में लगाऊंगी लेकिन दोस्तो ये इस तरह से इसमें इसकी मट्टी सकत हो गई है निकलना बहुत ही मुश्किल हो रहा है तो ये दो बड़ा पोट मैंने लिया है इस पोट में मैं इसको लगाऊंगी तो चलिए दोस्तो इसको दीरे दीरे न रूट्स इसमें फैल चुकी थी तो दोस्तो जो ये नीचे की रूट्स से इन सब को मैं हटा दूँगी और उसके बाद ही मैं इसको दूसरे गमले में लगाऊंगी क्योंकि दोस्तो इसकी बहुत ज़्यादा रूट्स हो चुकी है और ये देखी अभी मैंने इसको बिल्कुली अलग-अलग कर लिया है और ये इनके जो अंदर के छोटे-छोटे बलब दिखाई दे रहे हैं इनको हम अगर चाहें तो बहुत सारे गमले हम इनसे बना सकते हैं क्योंकि इनको हम हर एक को अलग-अलग करके दूसरे गमले में लगा सकते हैं लेकिन दोस्तों मैं इसके ज्यादा गंले नहीं बनाऊँगी, क्योंकि मेरे पास पहले भी इसके कई गंले है, तो मैं आप इसको ज्यादा इसी में ही लगा दूँगी, क्योंकि दोस्तों अभी इसमें बहुत ही सुन्दर फूल आएंगे और जो ये मेरे पोदे हैं ये इसमें वाइट कलर का फ्लावर आता है जो बहुत ही अच्छा और सुन्दर दिखाई देता है इसके बिलकुली कम बल्फ मैंने इसके अलग किये हैं जो मैं इस छोटे वाले काले गमले में लगा दूंगी बाकी मैंने पूरे इसी में ही लगा दिये हैं और ये देखिए अभी मैंने इसको लगा कर तैयार भी कर दिया है अब हम इसमें छोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको एक साइड में रख देंगे तो मेरा ये पोदा लगकर तैयार हो गया है